किसान शातियों नमस्कार आज हम इस वीडियो में धाई वर्ष पहले लगाए गए अनार के बागीचे में अनार के उतपादन, बागीचे के रख रखाओ, अनार के फटने की शमश्या वे ओर्गेनिक अनार को बेचने में आने वाले शमश्याओं पर चर्शा करेंगे साथ इसाथ बगीचे के मालिक रिटाइड बैंक मेनेजर स्री रामदेव देवल से भी बादचित करेंगे अनार का ये बगीचा नागोर जिले की डेगणा तेशिल के गराम अलवाश में इस्तित है स्री देवल ने मार्स 2019 में अपने तेरे बिगा खेत में ये बगीचा लगाया था इस बगीचे में अभी शांदार फ्रूटिंग हो रही है जिसे देखकर देवल दंपती खुश है जबकि बगीचा लगाते शमें इनकी हशी उड़ाने वाले लोग अच्चे उत्पाद उनको देखकर मौन है और हैरान भी है क्योंकि किशी ने भी ये ने शोचा था कि रेतिले दोरों वे बालू रेत में इतना अच्छा बगीचा लग शकता है इस तेरे भी का खेत में इनों ने अनार के 2000 पोदे लगाए थे जिन में शेए 1800 पोदे, शुवस्त, वेक्षमान आकार के हैं सभी पोदों अच्छी फ्रूटिंग हो रही है फलों की शेंक्या की बात की जाए तो प्रतियेक पोदे पर 40 शे लेकर 60 तक फल लग वे हैं वोश्त 50 फलों की 200 ग्राम प्रतिफल के हिसाब से गणना करें तो अभी प्रतियेक पोदे पर 10 किलोग्राम फल लग वे हैं कम शेकम 50 रूपे का भाव माने तो प्रतियेक पोदे से 500 रूपे की आई होगी इस प्रकार बगीचे की प्रतम आई के रूप में शाड़े साथ लाग रूपे के लगभग आई होगी है कि शाट के लगभग फ्रूट लगभग हर पोदा है है तो शाट को मतलब एक पोदा पर लगभग कता के लों माल है कि शाट के लोगभग हर दस बारा के लोग लगभग हर बाव बजार मां बार बार साथ ने सकते लेट सुकूंटल कता होगे पांट शेल लाग री प्यांको माल लगभग दो साल का पोदा है ना अच्छी बात है बगीजे की देख बाल की बात करें तो ये बगीचा पुर्णतिया और्गेनिक है क्योंकि देवल सर स्वास्तिक साथ किसी भी प्रकार का समझोता नहीं करना चाहते हैं इसलिए इस बगीचे में राशाइनी खाद वे कीट नाशकों का उपयोग नहीं किया जाता है खाद के रूप में हर से मैने बाद शड़ी वी गोबर खाद वे नेम खली की खाद दी जाती है नेम आग धातूरा वे गोबर से ये कीट नाशक इस पर तयार करते हैं जो पुर्णतिया और्गेनिक है दीमक मिटती है ये इसमें घूबर का खाद आग नेम पुर्णतूरा मिक्स करके उसमें पाणी डालते हैं अच्छा जिरेदे ये खादे ये करीबर एक पोड़े में आदा लेटर जिरेता है आदा लेटर और उपर दस लेटर पाणी पिलागे ये एक दम और गेनिक दीमक नहीं होती है इसे बिल्कुल है इसे कोई भी मिमारी नहीं होती है निमोटेड भी खतम होता है अच्छा इस बगीचे में शींचाई मीटे पाने से की जाती है इसके लिए यहां पर 80-80 फीट का फारंबोन बना हुआ है जिसमें वर्षा जल का संचे किया जाता है यहा पर उत्पन अनार अत्यांत मिठे विश्वादिष्ट है कलर तो बहुत ही बड़ी है इस वाद दिवाड़ाग देगा है पर लोग कहिए कि पंपेंट सोखे जमानों है इस पूरु फित्ती हरी है फिर भी मिट्ट ने पर क्योड़ी चीज़ है तेस्ट लेगा है बिल्कुल अनार के खेती में सबसे बड़ी समशिया फलों के फटने की है जिसे उतपादन फलों के गुनवत्ता वे आय पर पर्तिकुल प्रभाव पड़ता है यहां पर हम देख रहे हैं कि प्रतिक पोद्य पर दो से तीन फलों में फटने की समशिया है परमुकते ये समशिया बूमी में पोटेशियम, फोस्पोर्श, केलसियम, बोरोन में जिंग की कमीशे होती है, अते इन पोशक ततों को जड़ों में देकर वेश्परे करने से फल फटने की समयश्या पर काबू पाया जा सकता है, प्रन्तु यहां पर मामला कुछ और है. मोसम लिएयो वो संस्पोर को खादबगार बिदे साथ नहीं दिया, हो चामली खादबगार नहीं जेपाए, पृटने में एकाद फटा हैं कि पड़ता कोई फरकंने चाहित 허ं इंपते हैं उसमें में रह existe भताख छेए É6T글 फटने होट řेख से रशे प्रशने की सुआउग फटने से बचाने के लिए क्या देना चीवेशे अब इसमें खाद बगार टाइम पर देना पड़ेगा अच्छा अच्छा नाई पॉटास फास पॉट्पॉर्स नाइट्रोजन इन में से कोई चीज दो तो अप देते नहीं है क्यों में देना यह हुमन पुटी के लिए थोड़ा खतर्नाग होता है पोटास ना अच्छा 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 बात श्रमाज के लिए प्रेड़ना की बात इजाता है इक शुरु सुदो अश्रु बते लेगें और इसके अंदर जलते है न तो उसने लेव दिमग ए दिम खेंग तो नेना यह है निमोटाइट होता है नेमूटेड है ? निमूटेड जिसको जटके अंतर गांठे में जाती है तो नेमूटेड दवा देने से अपना पुरवत होचाता वराद में मेरेको दिक्कट आई थी उसको कोदे जलगे याते तो मेने सजावती दिमग लगी उसके कान से जलगी एक बाद में पता लगा दिमकने को तो नेमुटेड बिमारी को दूर करने प्या करना चाहिए इसमें दवा बायो नेमुटेड नेमुटेड एक नेमुटेड एफ लुटिमक्स करके उसमें डालने पढ़ती है अनार की खेती में दूसरी बड़ी समश्या तोतेवे गिलेरियों की है जो फलों को काट कर बड़ा नुक्षान पहुंचाते हैं तोतों से फलों को बचाने के लिए देवल सर ने ओड़नी के रूप में वेकल्बिक व्यवस्ता की है पर बर्ड नेट के बिना फलों को पक्षियों से बचाना संबव नहीं है कि मैं जाली सब्सकित पर उसमेंन शरकार देती 50.000 रुपए प्रती वहां है कर द नख दो एकड केलीए 50b हाँ दो एकड़ दो एकड़ मतों पांच वीगा फिर आपके तेरा वीगा में तो काफी खर्चा दो डाइलाग रुपर खर्च हो जाता है लेकिन लास्ट में जाकर के रेट नहीं मिल पाजी महिनत पर कोई दिकर नहीं है अभी ताई साल का पोदा है गिलेरियों पर काबू पाने के लिए इन्होंने परतिक पेड़ पर पोलितेन की पनी लगाई है देवदसर का मानना है कि वो बगीचे मानने वाली हर समयशा का समाधान परियावरन वे मानुश वास्ते को ध्यान में रखते हुई करेंगे अगर आप अनार की ओर्गेनिक खेती के शमंद में इनसे कुछ जानना चाहें तो किशी भी समय इनसे बात कर सकते हैं इन्होंना अपनी द्रडिचा शक्ती वे कटोर प्रिसरम दवारा इस शुंदर बगीचे का निर्मान किया है जो इस शेत्र के किशानों के लिए परियरना का बड़ा सरोत बनेगा बागवानी कर्शी आज की समय के आवशेकता है किशान के रूप में वही किशान भाई आगे बड़े हैं जिनोंने खेती में नए नए तरीके अपनाए हैं आप भी थोड़ी शी जोखिम उटाएं और आगे बड़ें अनार का बगीचा एक बार लगाने के बाद 25-30 वरस तक लगातार उत्पादन देता रहता है चिस्षे आर्थिक स्तती हो शुदिड बनाया जाशकता है अगर आपको मेरे दुवारा दे गई जानकारी परेरक वे उप्योगी लगे तो प्रामानिक वे विश्वस्नी जानकारी प्राप्त करने के लिए आप मेरे चेनल को सब्सक्राइब आउशे करें वीडियो में आन तक बने रेने के लिए आपका ते दिल से शुक्रिया बहु